बच्चों आज हम पढ़ेंगे whole number whole number में multiplication की बात करें multiplication of whole numbers तो यहाँ पे देखिए दोस्तों जो यहाँ पे multiplication होता है देखिए सबसे important चीज यह है कि जो multiplication is the repeated edition यहाँ पे बच्चों fill in the blanks बन सकता है multiplication क्या होता है is repeated edition यह देखिए यहाँ पे example से भी clearly explain किया गया है कि हमारे पास total number of balls यहाँ पे देखिए 5 को कितनी बार add किया गया है 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो 6 times हमने 5 को add किया उसके लिए हम directly लिख सकते हैं 6 into 5 that is 30 तो multiplication जो होता है वो repeated edition होता है उसी तरीके से रेखिए हम properties की बात करेंगे multiplication whole numbers में तो closer property की बात करेंगे यदि हमें कोई 2 whole number दिया है तो उसका जो multiplication होता है वो भी whole number ही होगा तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारे पास यह जो properties है इसमें whole numbers के multiplication दिखाए गए है properties जैसे हमारे पास है क्योंकि multiplication के बाद भी जो result आएगा वो भी एक whole number ही होगा तो इसको closer property बोलते है कि हमने 2 whole number का हमने multiply किया और result जो आ रहा है वो भी whole number आ रहा है मतलब whole number का whole number में ही जब result आता है तो वो कौन सी properties होती है वो होती है closer properties इसी तरीके से हम लोग commutative law की बात करेंगे तो commutative law क्या होता है दोस्तों बच्चों कि commutative law में जब हम दो number का multiply करेंगे तो उसके order को अगर हम फिर से change कर दें जैसे 7 into 5 भी 35 आएगा और 5 into 7 भी 35 आएगा तो A into B अगर हम दो number example से बात करें तो A into B भी होगा जो B into A means multiplication जो होता है whole numbers का वो उसके order का कोई फर्क नहीं पड़ता तो यह हो जाएगा commutative law तो commutative law में जो दोस्तों formula है यहाँ पे वो दो number के multiplication के लिए है तो A into B general formula जो हो जाएगा वो A into B is equal to B into A है तो commutative law का जो दोस्तों formula है वो हो गया A into B is equal to B into A जिस परकार 7 into 5 5 into 7 equal होता है तो दो number में अगर हम multiplication find out करते हैं order change कर देते हैं तो वो किस law को represent करता है commutative law of multiplication इसी तरीके से दोस्तों हम यहाँ पे देखें multiplicative properties आप 0 की बात करें तो किसी भी whole number में यदि हम 0 का multiply करते हैं तो वो 0 ही answer आता है तो यह एक law हो गया प्रापर्टीज हो गई प्रापर्टी हो गया जो होगा multiplicative property of 0 same multiplication properties of 1 होता है किसी भी number में हम 1 का multiply करते हैं तो वही number आता है जैसे 8 into 1 8 आया तो यह multiplicative property of किसकी हो गई 1 की बच्चों यहाँ पर देखें अगली law है जो है वो associative law है associative law में क्या होता तीन number लेते हैं 1, 2, 3 तीनों whole number है अब यहाँ पर देखें जो bracket so कर रहा है priority को so करता है कि यदि हम A into B को पहले multiply करें उसके बाद जो result आएगा हम C में multiply करेंगे तो हमारा जो answer होगा बच्चों वही आएगा कि यदि हम B और C को पहले multiply करें उसके बाद A के साथ multiply करें तो यदि यहाँ पर जो bracket लगा हुआ है bracket मतलब हम सबसे पहले bracket solve करते हैं board mass जो हमने पढ़ा है तो हम A और B को multiply करने के बाद C का multiply करें या पहले B और C का multiply करें उसके बाद A का multiply करें तीनों यह जो result आएगा दोनों side का वो equal होगा तो जब हम तीन नंबर में लेकर कि इस तरीके से प्राप्रियार्टी के वाइज यह bracket apply करते हैं तो वो हो जाता है associative law in multiplication अगला law है distributed law of multiplication over addition तो यहाँ पर देखिए A into bracket में B plus C लगा हुआ तो B plus C क्या है? दो नंबर है इसको हम A से multiply करेंगे तो A क्या होगा? distribute होगा कहां bracket में जब हम multiply करेंगे तो A का multiplication B में भी होगा और इसी A का multiplication C में भी होगा तो A क्या होगा? distribute होगा B और C पे और लेकिन दोनों के बीच में क्या sign है? plus sign है तो इसको हम क्या बोल देंगे distributed law of multiplication over addition तो A into B बीच में plus sign था तो plus A into C तो here A is distributed on these two numbers so it is called distributed law of multiplication over addition similarly यहाँ पर distributed law of multiplication over subtraction आता है यहाँ पर B और C के बीच में minus sign है multiply में bracket के बाहर A है तो इस A का multiply B में भी होगा तो यहाँ देखिए right hand side में लिखा हुआ A into B B और C के बीच का जो minus था उसको minus कर दिया और A into C लिख दिया था यहाँ पर देखिए जो A है B और C दोनों के साथ multiplication में आ जया मतलब A distribute हुआ B और C पे जबकि B और C के बीच में क्या sign था minus तो इसको बोल देंगे distributed love multiplication क्योंकि है multiply हुआ है A का over subtraction over मतलब B और C के बीच में जो minus sign था subtraction था यहाँ पे एक example से भी समझ सकते हो आप 11 into 6 minus 4 है तो 11 into 6 लिख लेंगे minus 11 into 4 यहाँ पर देखिए next step में explain किया गया है 11 into 6 हो गया 66 minus 44 तो answer आगया 22 तो these are the properties of whole number